ही वाट्स अप गाईज इस आई टेएज जी हेर बैक वेट अनलर वीडियो एद आज किस वीडियो में तुम देख सकते हो गाईज अभी मैं बालकोनी में आया हूँ क्योंकि बाई सुबह सुबह का बत्ता है यार एद सुबह सुबह एकदम ठंडी और ताजी हावा चलती है तो भाई हम माजा क्यों देख सकते हो सामने में कोई टावर है यह देखो हवा चल रही यार गेम में भी आज अज मेरी जर्णी होने वाले मैं तुम आभी सारी बाते बताऊंगा एक सेकंड यह मुझे क्या दिखाए दे रहा है भाई यह क्या देख लिया मेने अरे भाई Guys ये क्या है भाई भाई ये कोई सपना है क्या guys Guys ये देख रहो भाई ओ भाई Guys देख रहो आप लोग ये जो train है भाई ये हवा में कैसे उड़ रही है अरे भाई मेरे नीन पूरी हो है या फिर नहीं मैं सपना देख रहा हूँ आप Measure भाई मुझे कुछ नहीं पता गाईज जो मेरे सामने हो रहे है तुम देख सकते हो यार गाइस तुम देख सकते हो इतम इसने की तरह भाई गोल-गोल सा गुमे जा रही भाई अरे भाई इतम मेरे सर के उपर से जा रही भाई इसका कोई वैफ और लोकोमेटिव लगा हुए तुम देख सकते हो एंड इसमें कोई पूरी अफोरी इसमें कोई टिख देख सकते हो एंड वैफोर लोकोमेटिव इसर लीड कर रहा है बट ये हवा में पर चकता एंड ये डकोई इसने की तरह कैसे डुर्ण ले रही है ओ भाई बिल्कुल सनेक बन चुकी है गाई मूझे डर लग रहा है आई इसससे यार इक काम करता मैं दुबारा से अंदर जाता हूँ अपनी जो नीन है भाई जो मैं मतलब डिश्टब करके बीच में होग चुका हूँ भाई इससे पूरी करते हैं अगर नीन पूरी नहीं होगी तो ऐसे ऐसे सीम तुमें देखने को मिल सकते हैं तो गाईस चलते हैं अभी नीन पूरी करते हैं फिर जब उठेंगे तब चलेंगे बाई railway station यार तो ठीक है गाईस बाई बाई भाई यार गाईस मैं तुमें क्या बता हूँ यार मुझे ऐसा सपना मैंने देखा ना मैं उसकी जो क्लिप है गाइस मालब अपनी इमेडिनेशन वो वीडियो में आड करवा दूँगा और वो तुम पहले देख चुके होगे अपना मैंने देखा ना गईस में तो मैं क्या बता हूं एक स्केशन लिए मैं ही डर गया भाई ओ भाई मैं ऐसा सपना तो तुम्हें कभी मनाया यार मैं इतना ज्याता इंडिया नेगवेस का फैन हूं कि मुझे सपने में ऐसी डरावनी चीज़े दिखाई देती है मैं खुला है भाई हेलो देखो गाईस मालब इनका दर्वाजा खुला है और मलब बन करके नहीं आ सकते इनको रिस्क लेना जरूरी है भाई खेर गाईस तो सब अम बाते बात में करेंगे अभी चलके देखने भाई ओ भाई देखो मेरे लिए बाई कभी-कभी एक-एक बस भी यहां पर देखो दो-दो बस आरे बाई मुझे पीक-ड़ने के लिए ओ भाई आस्तो मेरे लोटरी लग गई यार ओ भाई ऐसा सीन देखने को मिल जाता है दिल खुश जाला नहीं भाई देखो गैसी यहां पर मुझे दो-दो बस पीक-अप करने के लिए अब मैं भाई ट् बेस्ती बहुत देखते हो ना मेरी मत देखो यार देखो गैस वह बस यार मलब चली गई है उनके ड्राइवर ने मलब इगनोर कर दिया उन्होंने का भाई अब तु इतना टाइम लगा रहा है काम कर तु उसी बस में चड़ जाया ऐसी बेस्ती तो मत करो यार मेरी खैर गैस आप लोग देख सकते हो यहां पर यह जो बस लिखा हुआ है तो यह सही बस है अच्छो जो मैं बसमें नहीं बैठा क्या फाइदा वो मुझे कहीं और पहुंचा देते भाई रेलवेशन की जगा एयरपोर्ट में बचला जाता खैर गैस वहां पर तुम देख सकते हो इस ब बार खोल दिया मेरे लिए भाई आरार करके भाई दरवाजा खुलवा लिया ने खैर गैस आप लोग देख सकते हो यहां पर यह जो वैन बस है इसके अंदर मैं आ चुका हूं अब जाके मुझे बस का साउंड है मलब इतनी देर साउंड कहां चला था यार पता नहीं गैस यह ड्राइवर के ने छोटे से हैं गाइस सॉरी यार मुझे गलती हो गए ड्राइवर जियार दिल पर मतले ना यार ख्यार अभी देख सकते हो मैं कैमरा एंगल को जल्दी से ड्राइवर के उपर में सेट करता हूं एंड फिर मैं तुमसे मिलता हूं यार जब हमारी बस चल एंड उनका टो टोप है ना गाइस उनके उपर में लेकर रख दिया रख दिया एंड उनको पता भी निचला भाई एक्तम चुपके से काम किया थीक है इतना तो चलता है यार आउर देखो गाइस यहां पर जो हमारी बस है वो हमें लेकर चल रह रहे है यह रेल विस रंड अब भाई हम जाएंगे सिधा रेलवे सिर्ण पर मैं तुमसे मिलूंगा यहां पर देख सकतो यार यहां पर थोड़ा थो आटर तर्न लिया जा रहा है काफि अच्छी बात है एंडल देखते हैं भाई हमें कब तक पौशा आते हैं रेलवे सिर्ण कियो वैसे पसीना देख र बढ़िया गाड़ी गई भाई अरे भाई भाई हैवी ड्राइवर ओपी कर दो एक बार कॉमेंट सेक्शन में देखो गाई मलब इन्होंने कैसा टरन लिया यह सिकेट के लिए मुझे लगा ना मेरी बास जाके बास दिवाल में समझ जो भाई क्या हो जाएगी देखो गाई खेर गैस अभी जो railway station वो काफी जादा close आ चुक है यही तक आज की मेरी जड़नी थी I mean मलब यहां से प्रेम की जड़नी है बस की जड़नी यही तक थी है थोड़ा पास समझ लिया करो भाई तुम भी खेर गैस आप लोग देख सकतो है यहां पर हमारी जो बस है वो काफी बढ़ इतनी कुँए यहां ऐसी क्या दिख दागी भाई लेसी क्या होता है बाई सामने कि ओर सुरी गाइस माफ कर दीजे भाई मुझे खेर गाइस आप लोग देखते हैं तो यह बस वाले ड्राइवर हैं इन्होंने बस को रुका दिया है और यहां पर ओ भाई दर शीषे के उस पार देखो यार मुझे मत देखो मुझे क्यों देखते रहता हूं मुझे भूरा करते हू जब देखो दर शीषे के उस पार देखो गाइस वहां पर तुम्हें दिखाए जिरोगा कोई माल गाड़ी जो की स्टेशन से क्रॉस कर रही है ओ भाई एक तम गजब सीन्यार वह देखो पीछे से भी देख लो ख्यार गाइस अब मैं इस माल गाड़ी को अगर देखता रह रही है वैसे यह रेख लो यह जो बस वाले भाई यह मतलब चले गए यार मतलब ठीक है भाई इनको मैंने इतना मांगा इन्होंने दे दिया भाई 15 रुपए खैर गाइस आप लोग देख से तो यहां पर वो जो फ्रेट रेन वो भी जा चुकी है तो लेट सी गाइस हमारी एक हमारी बस यह बहुत आप है यहां पर जो हमारी ट्रेन तो अभी तक आया नहीं पर जाड़ लगता है मुझे सामने से कोई ट्रेन आ रही है भाई खैर मुझे सामने में कुछ माल गाड़ी के वैगं भी दिखाई दे रहे हैं भाई उनका क्या काम यार कुछ देर फ़हल नाल गाड़ी क्या कर रहे है भाई कुछ तो सीन होके रखा है भाई एक बार मेरी ट्रेन को आने दो ना फिर जब वो मुझे आगे लेकर जाए कि एक एक सीन में तुमें दिखाऊंगा खेर गाईस तुम देख सकतो यहां पर कोई ट्रेन हमें क्रॉस करने वाली है और स्क्रिप्ट कर रही है इसी स्टेशन को जहां पर हम खड़े हैं ओ भाई ओ भाई गाईस कितना बढ़िया क्रॉसिंग है भाई कोई एलगी एक्स्प्रेस्टेन है जो कि सोग पार जा रही ओ भ अच्छा जो उड़ा नहीं यार खेर गैस आप लोग देख सकतो यहां पर यह जो कोई एलजीवी ट्रेन थी यह स्टेशन को बहुत अच्छी रफ्तार में स्क्रिप्ट करके गई यह एंड काफी ज़दा मज़ा है मुझे यह वाला क्रॉसिंग को देखने में एंड लेक्स आप लोग देख सकतो हो यहां पर हमारी जो ट्रेन है लेक्स वो कब तक आती है यार एंड ओ भाई ट्रेन आरी यार बट दूसरे प्लेटफॉर्म पर आ रही है अरे भाई जिस प्लेटफॉर्म पर मैं खड़ा हूं गाइस प्लेटफॉर्म नंबर एक पर मैंने सोजा था यह जो ट्रेन आ रही है मेरी इस पर आगी यार बट वो तो दूसरे साइड वाले पर आ रही है अरे भाई खेर गाइस आप लोग देख सकतो हमारी जो ट्रेन है आ रही है और यहां पर बहुत देर से मुझे एक एलको लोगोमेटिव का होरन साउंड आ रहा था पड़ मैं स किसी WDG-3A लोगोमेटिव के साथ में शाइस से शाइस से WDG-3A बच्चो हमारी ट्रेन है वह स्लोली स्लोली यहां पर रुक रही है और हमारी लिए रुक रही है भाई मैं तुमें बता दू यार इस सी ट्रेन में मेरी जर्णी होने वाली है यह जो WDG-3A मैं लग इसका और इस वैगन के कलर देखो भाई मैं लग यह डार्क रीन कलर का हो रखा है WDG-3A और इसके जो वैगन से यह भी डार्क रीन टाइप के हैं थोड़ा सा इसका जो लाइटिंग है वो कम है यार बस इंडियन आर्मी के वैगन से तो उसे ग्रीन कलर का कोई लोकोमेटिव ले होंगे यार देखो गाइस अब इस सिस्टेशन पे ना कोई फूट ओबर ब्रेज नहीं है तो मुझे रेलवे ट्रैक को मलब वॉक करते हैं दे क्रॉस करना पड़ रहा है यह आप लोग कभी भी रियल वड में ट्राय मत करना है यह तो यह मैं इसलिए मैं कर रहा हूं यार् अब यहां से टेन में चड़ जाएंगे यार खैर कैस आप लोग देख सकते हो यह जो कोच है यही वाला मेरा कोच है थर्ड एसी का तो चलो गाइस अभी हम इसके उपर से चड़ जाते हैं भाई सीडिया है ना भाई हाँ चलो यार शुकर है वाणना कैसे चड़ता भाई मै उड़के तो चड़ने ही जाता खैर कैस यहां पर अब देखो यार यह मैं आ चुका हूँ थर्ड एसी कोच के अंदर में एंड लेट सी हमारी टेन को अब कब तक लेरंस वागरा मिलता है वैसे माल गारी कहां जलेगे बाई इंडियान एलवेस वाली मलब इंडियान आर्मी वाली भाई जो लेके गया डडू टीजी थी यह कमाल कर दीज भाई वो खेर गाई साब लोग देश है तो यहां पर हम आ चुके हैं एंड लगता भाई मेरी टेन को यहां पर सिंगनल मिल गया खेर यह देखो ओ भाई कार जा रही यार मलब कुछ देर पहला भी महां से हम भ बोलोगी ना भाई साउंडी सुनाओ तो मैं होरन का खेर गाईस वो पॉसिबल नहीं है उसको तुम सीरियसी मत लेना यहां पर जो हमारी ट्रेन अब वो निकल चुकी है इस स्टेशन से यहां तक अभी इतने सारे कारणामे हुए तुमारे सामने यहां पर गाईस तुम दे जो लोकोमेटिव होरन बजा रहा है कि तुम गजब का यार दिल खुश हो गया भाई लोकोमेटिव को होरन सौन सुनके खेर गाईस आप लोग देख सकते हो यहां पर जो प्लेटपॉम है वह हो चुगा है पूरी तरी किसे खतम अब बाद याती है हमारे लोकोमेटिव की तो मैं बता दूँ वह एक एमडी लोकोमेटिव है एंड लखनाव का है भाई मेरी सीटी का है दिल कुछ हो गया भाई मेरी सीटी का है अलब दिल कुछ हो जाता है गईस आप लुब देख सेकतों यहां पर हमारी जो ट्रेन एक तम अच्छे खाजी रफतार में चल रहे है यहां बड़ साइट से क्रोसिंग हो रहा होता किसी ओई टैंकर वाली फ्रेंट ट्रेल का खेर गाईस इसके ओपर तुम देख तो जो भारत पैट्रोलियम पर एडवर्टाइजमेंट है भाई हो लगा के रखा गया है भारत पैट्रोलियम में चैट इंडियन ओल का लगया ह पूरी तरीके से हो चुके हैं खतम काफे लंबी थी यार यह भी ट्रेंट खैर गाइस अभी जो देखो यार हमारी जो रफ्तार में दौड रहे हैं यहां का एक सबसे अच्छा चीन में तुम्हें बता हमारी ट्रेन है थोड़ा सा ग्रेडियन लेवल पे जल रहे हैं थो आ सारी देखता हूं बट एक्चिली मुझे पता नहीं होता है गैसी मनलब इनका काम क्या होता है तो अगर आप लोग मुझे पता सकते हो क्या चीज थी तो मुझे काफी दाधा खुशी मिलेगी एक तरीक से मेरा भी नॉलज़ बड़ेगा यार खेर गैस यहां पर एक और सास में कोई ICF train हमें क्रॉस कर रहे है वैसे ICF से ज़्याद है यह जो कोचेस तुम देख रहे हो ना अब कुछ दिन में तुम्हें नहीं देखने को मिलेंगे पुछो क्यों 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 क्योंकि D-Learning वेस के 500 प्लस सिरीज के ICF रिलीस होने वाले भाई मलब दिल खुश हो जान अब ही तुम देख सकते हो हमारी जो देर पहले उसने ICF train के साथ में क्रॉसिंग ली है यहां पर अब जो मेरा स्पीड हो काफी ज़दा स्लो हो रहे है जहां तक मुझे लग रहा है मेरा जो नेक्स होल्ट है वो काफी ज़दा क्लोस आ चुगा है जिसके कारण मेरा स्पीड यहां पर हमारी जो ट्रेन हो पूरी उत्करिस लिवरीश है पर जो हमारा को शेना बाइव वो सबसे अलग है आप हो एक रिजन है तुम्हे मलब लगी ही कहा होगा रिजन है खैर कोई अभी हमारा है इस्में हमारा पैले 200 पहले बता था यहां पर हमारा थह थैय ऐस और हम एपर हमार सा पर यहां फ़। आगे जर्णनी करने का मेरा मूड नहीं गाइस आप देख सकते हो यहां पर हमारी प्रेन का थर्ड एसी के पीछे वाले मैं आ चुका हूं अभी तक आगे था याँ तो अभी थोड़ों सा पीछे में मैं आ चुका हूं क्योंकि यहां से भी वीडियो विए हुए काफी दावा प्याराता है याँ क्यार आप देख सकते हैं यहां पर कोई वैप साइट के साथ में कोई एक्सप्रेशन लगी हुए यह सुपर फास एक्सप्रेस लेट सी कौन सी होती है भाई कौन सी होती है यह जाइए तेखना पड़े गया ओ भाई टी बोर्स देखा इसके मादब यह अभाई अमरी सर से न्यू डैली को जाने वाली सुपर फास एक्सप्रेस और इसका वैफास लोकमेटिव होता है मुझे किसी ने तो बताया तो कोमेंट्स में कौन हो भाई तुम तरह कौमेंट्स में मैं आओ यार बताओ मुझे कोई हो बाई तुम जानना है यार यह अगर सेंस को चीज़े अपलोड नहीं करना हूं भाई बट वहाँ पर तुम मुझे फॉलो कर सकते हो यार काफी ज़ादा तुम्हें अब अगर ओटेक हो गया मेरा अगर अगर मेरा ओटेक हुआ अब हो ही रहा है भाई पुछ बोलने लाइक ही नहीं मुझे बन कर लेता हूं यार खेर आप देख सकते हूं यहां पर कोई है नहीं बोलूगा यार में देखो गाई यहां पर हमें कोई फ्रेट्रीन उवटिक कर रही है माल गाड़ी भाई माल गाड़ी और तो छोड़ी दो यार अगर एक्स्प्रेशन उवटिक करती तब इतना बूरा नहीं लगता इतना मुझे माल गाड़ी उवटिक करती तब scene तो नहीं होना था, खेर गाइस अब हो चुका है भाई, उसे हम भूल जाते हैं और बढ़ते हैं भाई आगे, तो गाइस आज की वीडियो तो में कैसी लगी मुझे कॉमेंट्स में आप लोग जरूर से बताना, एंड अग्राफिया पर पहली बार एंटर रिमारे हैं तो भाई सस्क्राइब जरूर से कर लेना तो ठीक है गाइस, अभी मैं तुमसे मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक किया है और हमाई इस्टेग्राम पर आजो हूँ, मैं तुम्हारा बहुत बेस सबरी से इसार कर रहा हूँ, तो जरूर से आजो और फॉलो बटन दबा दो या, तो ठीक है अभी मैं तुमसे मिलता हूँ, नेक्स वीडियो में